दोस्तों LOAN RESTRUCTURING के बारे में एक ज़बरदस्त अपडेट निकल के आ रहा है, जैसे कि आपने थंबनेल में भी देखा होगा। सो इसके बारे में मैं डिटेल्स में इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि क्या है अपडेट और आपके लिए जानना क्यों ज़रूरी है। सो दोस्तों मैं हूं हसन, आप देख रहे हैं you need to know. Video में आगे जाने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक बटन को प्रेस करके मुझे फीडबैक दीजिए और अभी तक मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर जो है सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं मेन मुद्दे के ऊपर। देखिए दोस्तों,
LOAN RESTRUCTURING देना अभी जो है बैंक या NBFC के लिए देना मजबूरी हो चुका है, क्योंकि दोस्तों पता है कि देश में जिस तरीके से कोविड का सेकेंड वेव चल रहा है, बहुत लोग जो है वो अपना loan जो है टाइम से पे नहीं कर पा रहे हैं, जिसके चलते सारे loan कंपनी और NBFC का जो जो है एनपीए बढ़ रहा है। और दोस्तों इसको काबू करने के लिए जो है बैंक अपना जो नए नए हथकंडे अपना रहे हैं और सबसे ज़्यादा जो जिस टूल्स का यूज़ करे वो है LOAN RESTRUCTURING, जिसको loan रिकास्ट भी बोला जाता है। तो दोस्तों अब कंसर्न ये है कि इसको देने के लिए बैंक के पास जो ऑफिशियल जो डेट था, जो कि था आपको पता होगा 31 दिसंबर 2020, जो कि कोविड रिलेटेड था, और एमएसएमई loan के लिए था 31 मार्च 2021 तक। अभी इस चीज़ को जो है एक्सटेंड करने के लिए जो है लीडिंग NBFC से उन्होंने RBI के पास रिक्वेस्ट डाला है कि खासकर जो एमएसएमई loan है उनका जो restructuring का जो डेट है उसको एक्सटेंड किया जाए और लास्ट डेट जो है 31 मार्च 2022 तक किया जाए, क्योंकि
क्योंकि ये सारे loan को जो है एनपीए से नॉन एनपीए बनाने के लिए एक ही टूल बचा है NBFC और बैंक के पास। दोस्तों मेरे हिसाब से एक पॉजिटिव मूवमेंट है जो कि NBFC की तरफ से लिया गया, क्योंकि दोस्तों जब तक बैंक या NBFC अपने से अप्रोच नहीं करता RBI के पास, तो RBI भी जो पॉलिसी में अपग्रेड या चेंजेस नहीं लेके आते। तो दोस्तों ये तो खासकर था एमएसएमई loan के लिए, लेकिन जो अप्रोच किया गया है आने वाला टाइम में हो सकता है जो रिटेल loan है उसके लिए भी ऐसा ही कोई अपग्रेड वाला या फिर एक्सटेंड वाला पॉलिसी लेके आए RBI. सो आपको क्या लगता है कि ये अप्रोच से RBI आने वाला टाइम पे कोई आ, आ, ऐसा कोई पॉलिसी लेकर आएगा रिटेल loan के लिए भी, जिससे आम लोगों को जो है राहत मिल सके? आप अपना जो कमेंट है, अपना जो सुझाव है, अपना जो राय है मुझे ज़रूर बताइए इस वीडियो का कमेंट सेक्शन में। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।